हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। सऊदी अरब जेल के अंदर किसी को 20 दिन हो गया, किसी को एक महीना हो गया या फिर उससे भी ज्यादा समय हो गया सऊदी अरब जेल के अंदर, लेकिन अभी भी उनका काम नहीं हो पाया, अपने देश वापस नहीं लौट पाए। क्या कारण है, क्यों इतना टाइम लग रहा है आज के टाइम पे, क्या वजह है उन्हें अपने देश भेजने में इतना टाइम लगाया जा रहा है? क्योंकि इस विषय में मेरे पास काफी ज्यादा कमेंट आया, किसी को 20 दिन हो गया है, किसी को एक महीने से ज्यादा हो गया है, जो कि उनके फैमिली वाले कमेंट करके पूछ रहे हैं कि इतना टाइम जेल के अंदर क्यों लग रहा है। और इंस्टाग्राम पे भी कुछ लोगों से बात हुआ इंडिया में, उनका कहना है 20 दिन से ज्यादा हो गया है जेल में गए हुए, लेकिन अभी मेरे घर वाले घर पे नहीं पहुंचे हैं, कितने दिन के अंदर अपने देश भेज दिया जाएगा। और भी सऊदी अरब की बहुत सारी जानकारी है, तो सारी जानकारी आप तक मैं शेयर करूंगा। वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। अगर जो नॉर्मल दिनों में आप अगर जो जानबूझ के पकड़े जाते हैं, क्योंकि आपको अपने देश अपने घर वापस जाना रहता है, या तो फिर आप चेक इन के दौरान पकड़े जाते हैं और आपके ऊपर कोई केस नहीं रहता है, तो नॉर्मल दिनों में 20 दिन से लेकर एक महीने के आसपास में आपको अपने देश वापस भेज दिया जाता है। लेकिन अगर जो आपके ऊपर केस रहता है, आपका कंपनी आपके ऊपर केस डाला या तो फिर आ, आपके जो कफिल हैं वो केस आपके ऊपर किए हैं, तो इस मामले में आपके ऊपर छानबीन की जाती है, क्या केस है उसकी छानबीन की जाती है, उस हिसाब से आपको टाइम लगता है, कितने महीने आपको जेल काटना पड़ेगा और कितने समय के बाद में आपको अपने देश भेजा जाएगा। लेकिन अगर जो आपके ऊपर किसी भी तरह का कोई केस नहीं रहता है तो 20 दिन से एक महीने के आसपास में, या तो ज्यादा से ज्यादा लग जाएगा तो 40 दिन के आसपास में आपको अपने देश अपने घर वापस भेज दिया जाएगा। वहीं पे आपके ऊपर अगर जो किसी भी तरह का कोई केस है तो 6 महीने भी लग सकते हैं घर जाने में, एक साल भी लग सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आपके ऊपर केस क्या लगाया गया है। तो इस समय क्यों लेट हो रहा है, क्यों एक महीने से ज्यादा हो गया, लोग अपने देश अपने घर नहीं पहुंचे हैं, इसका मेन वजह यही है क्योंकि अभी 15-20 दिन से पूरा का पूरा ऑफिस बंद था, यानी काम हो रहा था, लेकिन इनका पूरा ध्यान हज के तरफ था, क्योंकि हज सीजन जब शुरू हुआ था तो ये सारे काम रोक दिए गए थे। गैर मुल्की भाई लोग जेल में थे, उनका काम जहां पे था वहीं पे रुका पड़ा था, ना जवाज़ात से कोई काम हुआ, ना फिंगर हुआ, ना टिकट हुआ और ही किसी भी तरह का उनके ऊपर कोई जांच हुआ। इसी वजह से उनका काम जहां पे था वहीं पे रुका पड़ा था। तो जो भी भाई लोग जो भी कमेंट कर रहे थे, जिनसे भी मेरा इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट हुआ, उन्हें इस वीडियो द्वारा यही बताना मैं चाहता हूं कि हज के वजह से सारा काम रुका पड़ा था। यहाँ तक अगर जो आप फैमिली विजिट वीजा भी निकाल रहे थे तो हज के वजह से आपका ये भी काम रुका पड़ा था। हाँ, ये था कि सबमिट हो जाता था एप्लीकेशन, लेकिन गवर्नमेंट से जो अप्रूवल चाहिए था वो नहीं हो पा रहा था। इसी वजह से जो भी जेल के अंदर थे, जिनका काम जहां पे था वहीं पे ठप पड़ा हुआ था, तो उनका काम अब शुरू कर दिया गया है।
देखा जाए तो हज का टाइम खत्म हो गया है, हज खत्म हो गया है। अब इधर से सारे ऑफिसेस खुलने शुरू हो जाएंगे, चाहे Zawazat हो चाहे और भी कोई ऑफिस हो, अब उनका काम होना शुरू हो जाएगा। तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। अगर जो उनको लेट हुआ है तो यही एक वजह है जिसके वजह से सारे ऑफिस हुआ या गवर्नमेंट का सारा ऑफिस हुआ, ये सारे काम जहाँ पे थे वहीं पे ठप पड़ा हुआ था। तो अब उनका काम हो जाएगा। और जो लोग भी पकड़े गए थे अपने देश जाने के लिए जानबूझकर या फिर चेक इन के दौरान पकड़े गए हैं, आहिस्ता आहिस्ता सबको अपने देश अपने घर वापस भेज दिया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को पूरी बात समझ में आ गई होगी और आप यहां तक वीडियो देख लिए हैं तो वीडियो और दोस्तों तक शेयर कर देना ताकि ये जानकारी सभी दोस्तों तक पहुंच जाए। जो लोग भी परेशान हैं उनकी परेशानी दूर हो जाए। तो बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सऊदी अरब आसिर में चेक इन के दौरान बहुत बड़ी मात्रा में नशीली दवाइयां पकड़ी गई हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि उनचास हजार दो सौ नशीली दवाइयां सिर्फ उसके पास से बरामद हुई है। आप लोग वीडियो में भी देख सकते हैं कि बोरी भर भर के यहाँ नशीली दवाइयां छुपाई गई थी घर के अंदर। तो छापामारी के दौरान एक शख्स को गिरफ्तार भी कर लिया गया है और भी बहुत सारी चीजें उसके पास से पाए गए हैं। तो सभी चीजों को जब्त कर लिया गया है। इतने बड़े काम को अंजाम एक अकेला बंदा दे रहा था। तो आप लोग सोच सकते हैं कि उनचास हजार दो सौ सिर्फ नशीली दवाइयां उसके पास थी बोरी भर भर के। तो काफी मात्रा में ये सब चीजें सप्लाई हो रही थी। इसको जैसे ही शक हुआ उस घर के अंदर छापा मारा गया और वहां पर सभी नशीली चीजों को जब्त कर लिया गया है और एक शख्स को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों के पास में जरूर शेयर कर देना। मिलते हैं फिर किसी और नए जानकारी के साथ किसी और नए वीडियो में। आपके मन में भी कोई सवाल है, हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं एक और नई वीडियो।